नमस्कार किसान भाईयों नमस्कार मैं ललीत रगवंसी फिल्ड ओफिसर चांद पांजरा खमरा में देखता हूं और अभी जो मैं खड़ा हूं चांद में खड़ा हूं यहां पर मटर के प्लाट में यह मटर रफेल लगा हुआ है जो कि नैशनल स्टीट का है इन्होंने चार मटर लगाया हुआ जो कि बहुत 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 हैं तरीक से लगा हुआ है आज यहां पर फसल प्रदसन किया जा रहा है चुकि यह मटर हमने इनको दिया था दीन बारा था दॉस्से कि और बटारीक आज है 2022 कि दूसरे मेने में फरवरी में यहां कर रहे हैं आपने देखा कि जो मटर है इसकी लगभग तीन फीट इसकी हाइट आ रही है फली जो है इसमें बहुत जादा आ रही है और जैसे कि एसम सर संखृष हरी सर ने आपको बताया कि इसमें जो फल की संख्या अत्यदिक आ रही है और साथ ही अंने कमपनी के मटर से इसमें हम जादा इस बराइटी में मिल रहा है दूसरी चीज इस बटाने में रोग कीट लगने की संभावनाय ना के बरावर है और चुकि यहां पर खरपतवार बहुत अत्यदिक होने के बाद भी खरपतवार ने अंतरन नहीं है उसके बाद भी मटर बहुत पहतरीन तरीके से निकल र है और अच्छा रेट भी किसानों को यहां पर विल रहा है जैसा कि किसान भाई ने बताया कि हमने आपकी कमपनी की सारी चीज़े लगाया हुए है यहां 244 लगाया हुआ हूआ है और मकवी हमको हमने नंको दिये थे तो वह भी बहुत अच्छा रहीillar साथ ही इनने धनिया भी लगाने की यह बात कर रहे हैं manuscript इसको भी लगाने की बात चल रही है साथ ही रटाना चाहेंगे कि यह जो किसान नियंटर प्रगति शिल किसान मेंनने से और यह एक अच्छे किसान जो चेत्र के हैं चांद चेत्र के वो रफेल मटर ही लगाएं और अधिक उत्पादन पाएं मैं ललित रगवन सी नेसर स्ट्रीट फिल्ड ऑफिसर एक चीज मैं और बता दूं मैं संकर जारिया नेसर स्ट्रीट कंपनी से हूँ और यह कंपनी है है और आज हम जहां खड़े ह हुए है यह मटर का खेत है आप देख सकते हैं इस वीडियो के माध्यम से और किसान का नाम नवीन जैन और इनकी खाद बीच की दुकान भी है और यह चौरे के हैं मुकता और चाद में इनकी खेती है इन्होंने लगवग तीन वारा दोहजार तेस को मटर रफेल लगाया कि इसमें तीन-चार जो मुख्य बाते हैं सबसे पहले अन्य किसमों से अधिक इसमें उत्पादन आता है दूसरा यह फली सबसे ज़्यादा आती है इसे बैराइटी में आप देख सकते हैं फलियों का कार और फली 10-12 दाने की फली आती है और इसका जो पौधा है लगवग का sir cash 15gas के नियुक्त इसमें में न आती है वर फली का जो अकार हैं लगवग 100 mm के असपाद है ज़ने बाद